तो देखिए दोस्तों, bbmku ने generic paper ka admit card जारी कर दिया है, जैसा कि मेरा देख रहे हैं, ठीक है। और अभी मैं बताने वाला हूं आप कैसे कीजिएगा, ठीक है। और जितने भी इन्फॉर्मेशन है उन सभी को भी जानेंगे। चलिए सबसे पहले जानते हैं कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना है अपने मोबाइल फ़ोन से, ठीक है। तो first of all back again मैं आ जाता हूँ, मैं लिंक आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में यहाँ का दे दूँगा, ठीक है। आप लोग यहाँ पे आ जाइएगा और यहाँ पे आने के बाद अगर <clears throat> यहाँ पे देखिए ये थ्री डॉट्स ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ये यहाँ पे आपको आ जाना है, समझ गए, यहाँ पे। और यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन खुल के आएगा एडमिट कार्ड का, ठीक है। टैब पे जैसे क्लिक कीजिएगा, एडमिट कार्ड पे क्लिक कीजिएगा, प्लस वाले आइकन पे, तो यहाँ पे आपको दिखेगा, देखिए admit card of UG semester one to four G paper two examination, ठीक है, 2024। इसी पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सेमेस्टर चुनना है और रोल नंबर देना है। जैसे मैं सब कुछ करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे अपना रोल नंबर सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे सॉरी से ये आप सेलेक्ट कीजिएगा सबसे नीचे वाला वन टू फोर, ठीक है। यहाँ पे फिर आपको अपना रोल नंबर देना है, ठीक। फिर सर्च पे क्लिक कीजिएगा तो आपका आ जाएगा इस तरह से। और यहाँ से आप अपना प्रिंट आउट ले लीजिएगा, ठीक, प्रिंट आउट ले लीजिएगा यहाँ से। अब चलिए जान लेते हैं कि क्या-क्या बोले गए हैं कुछ नियम और शर्तें। सबसे फर्स्ट ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है और ईयर आपका यहाँ पे लिखा होगा जो भी रहेगा, ठीक है। कॉलेज होम सेंटर ही जनरली मैक्सिमम आदमी का मिला है, ठीक है। और यहाँ पे सेंटर लिखा रहेगा आपका, सेंटर कोड वगैरह सब कुछ। और नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे आपका डेट रखा रहेगा कि किस डेट पे आपका कौन सा एग्ज़ाम है, ठीक है। जो भी एग्ज़ाम रहेगा वो आपका चारा पेपर इस तरह से रहेगा और टाइमिंग रहेगा यहाँ पे। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको यहाँ पे ध्यान देना है। नोट बोला गया है कि any kind of specific identification mark made by student and sorry the answer book is subject to non evolution और shall be treated unfair means ringly calculators. तो कोई भी चीज़ नहीं ले जाना है आपको एग्जाम में, ऐसा बोला गया है, चीटिंग वगैरह नहीं चलेगा, ठीक है। लेकिन सब कोई जानता है क्या होगा और क्या नहीं होगा, ठीक है। चलिए जो भी है <laughs> ये ऐसी बातें बोली नहीं जाती। यहाँ पे देखिए कुछ इंफॉर्मेशन है, इसको पढ़ लेता हूँ। परीक्षाएं प्रकाशित तिथि को निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार होंगी, विशेष जानकारी महाविद्यालय से प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया है कि परीक्षा कक्षों के द्वारा, परीक्षा कक्षों के द्वारा परीक्षा आरंभ होने के आधा घंटा पहले, जैसे मेरा दस बजे एग्जाम है तो मैं साढ़े नौ बजे ही पहुंच जाऊंगा, ठीक है।
पहुंच जाऊंगा। अगर आपका एग्ज़ाम दो बजे है तो आप वहाँ पे डेढ़ बजे पहुंच जाइएगा एकदम एनी how, ठीक है। आधा घंटा पहले खोल दिए जाएंगे, मतलब साढ़े नौ बजे खोल दिया जाएगा। परीक्षा आरंभ के पाँच मिनट पहले बंद कर दिया जाएगा, मतलब नौ पचपन में गेट बंद हो जाएगा फर्स्ट टाइम, और सेकंड टाइम में एक पचपन में। निर्धारित समय से आधे घंटे विलंब से आने पर परीक्षार्थी को अपनी परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जा सकती है, परंतु इसके लिए कोई अतिरिक्त समय नहीं दिया जाएगा, ठीक है। मतलब आपको साढ़े दस बजे तक बैठने दे दिया जाएगा और अगर आप सेकंड हाफ में जाइएगा तो अढ़ाई बजे तक बैठने दे दिया जाएगा, लेकिन उसके बाद बैठने नहीं देगा, ठीक है। फिर बोला गया है जो उत्तर पुस्तिका निरीक्षक यानी कि जो इन्विजिलेटर रहेंगे आपके को एक बार सौंपी जा चुकी हो, वह किसी भी हालत में परीक्षार्थी को वापस नहीं लौटाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है परीक्षा कक्ष से प्रश्न पत्र और प्रवेश पत्र, ठीक है। परीक्षा कक्ष से प्रवेश पत्र यानी कि एडमिट कार्ड, प्रश्न पत्र, क्वेश्चन पेपर और एडमिट कार्ड, ठीक है, के अलावे अन्य कागजात बाहर ले जाना परीक्षार्थियों के लिए वर्जित है। तो कौन सा हम वहाँ पे आपको क्वेश्चन आंसर मांग रहे हैं यार, ठीक है। अगला है प्रश्न पत्र बांटने के बाद एक घंटे तक किसी परीक्षार्थी को अपना उत्तर पुस्तिका वापस नहीं देने दी जाएगी, ठीक है। प्रश्न पत्र बांटने के एक घंटे तक किसी परीक्षार्थी को अपनी उत्तर पुस्तिका वापस नहीं करने दी जाएगी, कम से कम एक घंटा तो लिखना ही होगा, ठीक है। फिर है कि परीक्षा भवन में परीक्षा भवन से एक बार बाहर हो जाने पर परीक्षार्थी को परीक्षा समाप्ति तक कक्ष में पुनः आने नहीं दिया जाएगा, मतलब कि टॉयलेट वगैरह बंद सब, ठीक है, सब कुछ करके जाना है। नेक्स्ट बोला गया है कि यदि कोई परीक्षार्थी कक्ष निरीक्षक से आ, पूछना चाहता हो तो उसे अपने स्थान पर चुपचाप खड़ा होकर पूछ जाइएगा, ठीक है, कि सर मेरा क्वेश्चन जो है मिसप्रिंट हो गया है, दूसरा चेंज कर दीजिए, ठीक है, चाहे जो भी है। नेक्स्ट है प्रश्न पत्र बंटने के ठीक पाँच मिनट पहले घंटी बजाई जाएगी, जो इस बात की चेतावनी होगी कि सभी परीक्षार्थी अपने स्थानों पर बैठ जाएं। चेतावनी की इस घंटी के बाद परीक्षा भवन या उसके निकटवर्ती स्थानों पर कोई भी बाहरी व्यक्ति का प्रवेश वर्जित रहेगा, अन्यथा उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। क्या कार्रवाई की जाएगी? कानूनी कार्रवाई की जाएगी, बोलिएगा तब ना जी। आधा अधूरा लिखता है यूनिवर्सिटी वाला लोग। नेक्स्ट है परीक्षा बहिष्कार करने या सामूहिक कदाचार करने पर पुनः परीक्षा आयोजित नहीं की जाएगी।
मतलब क्वेश्चन paper लीक हुआ ना तो फिर से एग्ज़ाम नहीं होगा, समझ रहे हैं ना। तो ये भी लोग सोचते हैं कि ये वो हम लोग का परेशानी हटेगा, जल्दी से generic paper कर लेंगे ना, यूनिवर्सिटी सोचता है। वीक्षक या केंद्राधीक्षक को डरवाने या धमकाने अथवा प्रताड़ित करने पर दो से पाँच वर्षों तक विश्वविद्यालय से निष्कासित किया जाएगा। अरे भाई, कोनो सीजीएल का एग्ज़ाम थोड़ी है कि डराएंगे धमकाएंगे। अगला है, परीक्षार्थी को परीक्षा भवन में मोबाइल लाना वर्जित है। अच्छा <laughs> मैं नहीं ले जाऊंगा, स्मार्टली बोल रहा हूँ, ठीक है, और आप लोग भी नहीं ले जाइएगा यार, अपने से लिखिए ना, मैं सब कुछ मैटर तो दे ही दे रहा हूँ, ठीक है। पकड़े जाने पर मोबाइल जब्त की जाएगी। नेक्स्ट है इस नियम में, और ये चीज़ अगर फॉलो किया ना तो मैं सैल्यूट करूँगा सर लोग को, लेकिन सर लोग ही वहाँ पे गद्दार है, अपना कॉलेज में घुसा देगा और बोल देगा अरे एक घंटा का टाइम है, जो करना है कर लो, ऐसा बोला जाता है यार, हैं? लेकिन ऐसा ही करता है इन लोग। इस नियम में जो बातें न आ सकी हों उनके संबंध में केंद्र अधीक्षक आवश्यकता अनुसार परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए यथोचित आदेश दे सकते हैं और उसकी सूचना विद्यालय से भेजा जाएंगे। देखिए आपका मैक्सिमम संभावना जो है दोस्तों, मैं सच बोलता हूँ, चोरी वगैरह के भरोसे मत रहिए, छोटा सा एग्जाम है, इजीली आप लोग पास कर जाइएगा, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन paper बना के जाइएगा, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन paper आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, ठीक है, सब कुछ मिल जाएगा और डाउनलोड कर लीजिएगा कलर जेरोक्स में, ठीक है। चार दिन एग्जाम है, जाइए पुराने दोस्तों से मुलाकात कीजिए, मुलाकात कीजिए, ठीक है, मुलाकात मुकालात दोनों होगा। Thank you, bye, मिलते हैं अगली वीडियो में। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन paper चाहिए तो मैं सब अपलोड कर दे रहा हूँ, ठीक है, सब अपलोड कर दिया हूँ सभी सब्जेक्ट का, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यूट्यूब में भी सर्च मारिएगा GYAN SAGAR के नाम से, जो भी आपका generic paper है, जेनरिक इलेक्टिव, जैसे sociology generic elective semester one GYAN SAGAR आ जाएगा वीडियो, ठीक है। जो भी सब्जेक्ट है इस तरह से सर्च मारिए आ जाएगा। और सिलेबस का और एक वीडियो मैं बना दूंगा जल्दी से, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। और जितने भी क्वेश्चन रहेंगे सभी क्वेश्चन paper का क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा और गूगल से आंसर खोज खोज के लिख लीजिएगा। बस आराम से जाइए, एग्जाम दीजिए, घूम फिर के आ जाइए। Thank you, bye, मिलते हैं अगली वीडियो में। Admit card download करने के लिए मैं लिंक दे रहा हूँ वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Bye bye. और एक चीज़ और एक चीज़ और एक चीज़, जब आपका एग्जाम हो जाए तो आप अपना क्वेश्चन paper इस नंबर पे सेंड कर दीजिएगा, नवासी छियासी साठ पचहत्तर इकतालीस। प्लीज़ दोस्तों, क्यों? क्योंकि वो जो क्वेश्चन रहेगा ना, जितने भी ऑब्जेक्टिव रहेंगे उन सभी का आंसर मैं बताते जाऊंगा वीडियो में, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। आप में से बहुत से लोग नहीं भेजेंगे मुझे मालूम है, लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जो भेजिएगा, तो उसके लिए प्लीज़। और ये क्वेश्चन नंबर को मिसयूज मत कीजिएगा, कोई फ़ोन मत नहीं लगेगा। कोई इंपॉर्टेंट पूछने का चीज़ हो, जैसे बहुत जानकारी हो ज़रूरी, तो आप हमें पूछ सकते हैं, हम अगर जानेंगे तो डेफिनेटली उसका आंसर आपको कर देंगे, ठीक है। Thank you, bye, all the best. तैयारी कीजिए, सब कुछ मैटर मैं दे रहा हूँ।